कि अधिन की कुंडली लेकर कि आया हूं इनका नाम जैसे किसना है यह अवस्था इनकी बहुत छोटी है पर इनके पिता ने आया इनकी कुंडली भेजी कुछ भी सवाल नहीं है पर फिर भी मैं अपने हिसाब से क्या-क्या बता सकता हूं किसी भी जातक की कुंडली में बहुत सारे पक्ष होते हैं बताने के पर फिर भी सामाने तया किन सब चीजों का ध्यान रखना होता है सबसे पहले मैं आपको इनके पंचांग से परचे कराता है आश्विनमा दक्षणायन आश्विनमा में जन्मे होने के कारण विप्ति आरम से ही तकलिफों से मुक्त होता है और उसके सबसे अच्छी बात यह होती है उसमें की वो कभी भी माई होता है यह पहली बात दक्षणायन में जन्मय होने से आत्मवल थोड़ा सा confusion में होता है, मतलब यहां पर पापक ग्रहों का प्रभाव थोड़ा कमजोर हो जाएगा, बढ़ जाएगा, सुभग ग्रहों का प्रभाव थोड़ा कमजोर हो जाएगा, यहां लेकिन यहां चंद्रमा ठीक हो जाएंगे, मतलब अच्छे हो जाएंगे, शरद रितु में जन्म से और पिता से लाभब राप्त कर लेगा बुद्धवार के जन्में होने से तारकिक समझदार और सहसी होगा यह आगे भी बताऊंगा कि यह कैसे और भी ज्यादा बढ़ेगा उत्रा शड़ा नक्षत्र और सुकर्मा योग यह बहुत अच्छा बावकरण और वैश्वन और म स्कुट्रग्ति जो है वो थोड़ा थोड़ा वो कम्परेटिफले काम करता है दूसरों को देख नैखकर के अपना वी रणदीदी बनाता है और टै करता है शुरू करते हैं अब इनकी कुंडली पे में लेके आता हूं, पंचांग में सबसे अच्छी बात है इनकी कुंडली का चंद्रमा और बुद्धवार का चंद्मा होना, दूसरे नमबर पे थोड़ी सी कमजोरी दक्षणायन के कारण देखने को बन सकती है, वैसे चंद्रमा अ 24 दिगरी के लगन में, 24 दिगरी पांच कला भरणी नक्षत्र का ये जो नक्षत्र होगा, इसमें भरणी नक्षत्र के अधिपती शुक्र जो है वो अस्तम्भाव में बैठे हैं, केतू के साथ अनुराधा नक्षत्र में, यानि कि भरणी नक्षत्र जो लगन का अधिपती बना वो मंगल वो छट्वे में और जिसना च्छत्र में जातक का जन्मुआ है उसना च्छत्र के जो अधिपती है शुक्र वो अस्तम में बैठे शुक्र राहूँ और केतु के संपर्क में जिस पर किसी भी शुभग्रा का कोई प्रभाव नहीं लगन के अधिपती मंगल जिस गुरु की दिश्टी जा रही है बुद्ध और मंगल एक साथ बैठे हैं सुर्य भी उनके साथ उनका सहयोग कर रहे हैं यहां पे मंगल और बुद्ध के साथ दो-दो पापग्रहों के संपर्क में आ करके बुद्ध भी पापग्रहodर हो प्रतियोगिता में सबको हरा करके खुद विजयता बनने वाला और खेल के भावना से राजनिती से युक्त हो करके अपने जीवन में हमेशा ही सफल होने का जैसे उसने ठेका ले रखा हो वैसा हो जाता है घूस करके मार करके निकल जाए और किसी की हिमत रही होगी मैं एक बा हमारे पास हमारा कोई बल नहीं होता और हमारे पास बल किसी हथियार या गोलबारूट से नहीं होती हमारे पास हमारा बल हमारे सुर्य की अराधना से होती हमारा बल हमारे संसकारों से जैसे ही हम छोड़ जाते हैं हम अपने माता-पिता से जैसे ही छोड़ जाते हैं हमारे पास हमारे सत्कर्मों का बल जब जैसे ही खतम होने लगता है तो हम उतावलेपन से युक्त हो करके कई बार कुछ भी बोल जाते हैं जिसका खामयाजा हमें भुगतना पड़ता है इस वजह से हमेशा ही अपने आपको मजबूत बनाते रहिए कैसे सत्य की जो है वो पारचाई हमेशा पढ़ने ही जाएं मतलब आपके आसवास की जो दिवाल है वो सत्यवाली होनी चाहिए असत्यवाली धा जाती है और उसकी जब पारचाई आपके उपर पढ़ेगी तो आप जल्दी ही धासा हमेशा याद रखने वाली है यह बगती हमेशा ही सुधने रहाप्त करने किसी से हारने नहीं देगा और हमेशा ही उसके पास चौगुना बल बना रहेगा गुरु की द्रिष्टी से इस भाव पहुत भी ज्यादा मजबूती मिलेगी और ने संदे ये अच्छी बात होगी भरणी नक्षत्र के चौथे चरण का जर्म होगा जिसके अधिपती हो जाए कर रहे हैं मंगल की चौ defender से अधर्म के लिए बहुत जादा बेतर रविक्ति को लाभानवीद करने वालई वहीं साथमी सकी में कई बार डभ्ति किसी से भी डरने वाला नहीं और हमेशा ही सबको निस्तना बुद्ध करने बाला होता है और वहीं आठवी दिश्टी जन्मकुडली में अपनी ही रासी भी पड़ेगी तो व्यक्ति को और जावान और प्रतिस प्रधा से युक्त हो करके व्यक्ति को निडर बना करके आगे एकदम एकदम चपरदस् बहुत अच्छे मित्र नहीं होते पर संता का संबंध होता है इस वजह से मंगल की दशा और शुक्र की दशा व्यक्ति के जीवन में अच्छी जाएगी अब इक बात और कहता हुए इस नक्षत्र का प्रभाव जाते को कैसे प्रभावित करेगा जब इस सवाल का उत्तर मतलब वो अपने आप में मश्गूल मस्त और सांत रहने वाला होता है भगवान की भक्ती में हो या फिर अपने काम में हो अपने काम से मतलब रखता है बहुत ज्यादा लोगों में आवा भगत में लीन नहीं रहता अपने आपको एकांत में एकांत वास कर लेता है काशी व वरतन के साथ वो विक्ति को दार्मिक भी बनाएंगे और शनी और चंद्रमा का योग विश्दोष भी पैदा करेगा हाला कि वहां पर उसका प्रभाव थोड़ा कमजोर होगा क्योंकि गुरु वहां बैठेंगे और गुरु जो बैठें हैं वो कौन है भाई जी भाग्य चंद्रमा कोन है चतुर्थ भाव के अधिपति यानि की चतुर्थ दशम और नवम चतुर्थ नवम और दशम इसके अधिपति एक साथ बैठ रहे हैं इसका मतलब है कि आपकी कुंडली में जो स्थती बनेगी वो नवम भाव के अधिपति का समन्ध चतुर्थ भाव के कारण डग्ती यहां पे कई बार आरंब में छोटीनोकरी करता है बात में जाकर करके बड़ी नौकरी पे हासल कर लेता है और दूसरे नमबर पे पिटा को कई बार जद्दो जहत करते देखा जाता है पिटा कई बार अपने कर्म से खुश या कई बार पिता का जो करियर वाला पक्ष होता है, वो थोड़ा कम्जोर सा होता है, यह यहां तक clear, लगन की अधिपती का चठे में जाना पर पापक ग्रह होकर के चठे भाव में जाना और मंगल का चठे भाव में बैठना अच्छा माना जाता है, मतलब लगन की अधिपती एक मिनट भी बैठ ना सके इतनी उर्जा हलकि वो धीरे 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 करके स्टेबल हो जाती है राहू का प्रभाव उच्छका होगा और शुक्र उसको देखेंगे ऐसी अवस्था में धनभाव का अधिपति शुक्र और धनभाव को देखे और शुक्र राहू और केतो के संप जाते हैं कि इसका विकास रुक रहा है वैसे ही जातक का उत्थान होता है और फिर वो अपने सभी सहपार्थियों से आगे चला जाता है मेरा भी कुछ हैसा ही था हाँ पर ठीक हूं क्योंकि आप लोग मिल गए और दरसल सबसे अच्छी बात मैं बताऊं कि मेरे 300 जो कमेंट आए जो मेरे दरशक 300 कमेंट जो करते हैं 500 जो कमेंट करने वाले जो लोग है वो मेरे नीजी है वो मेरे अपने हैं जो मेरी मश्बूटी है और और प्रतेक कारिकरम चाहे कैसा भी हो वो 4000 का व्यू detonate ना वहोतोरी सवार्थी जो सिर्फ उसी कारक्रम पर आते हैं जो उनके क काम की होती है मैं कहता हूँ कारिकरम में और जोतिश के छेतर में खास करके मुझ जैसे स्वस्थ वक्ति के साथ कभी भी जो बिल्कुल ही बाजारी करन से युक्त नहीं है उसके साथ बाजारी समंध न बनाई है और मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ही ठीक ठाक समंध होना चाहि मुझे आप ही को पार करना है मेरे पास इतनी शमता नहीं है कि मैं आपको पार कर सकता हूँ तो ये बात मैंने इतनी बताई कि मुझे आप लोगों के द्वारा ही पार होना है ये बात यहां तक खत्म अब भाग्यभाव की चर्चा मैंने करी यह बहुत अची बात है भाग्य भाव के अधिपती का तश्रम में जाना धर्म कर्म अधिपती योग लगेगा और उसके बाद पंचम भाव के अधिपती का छठे में जाना और पंचम के कारग गुरू का पंचमेश को देखना पंचम के कारग गुरू होते हैं न और पंचम क अनंत यात्रा पे जाता है और पूरा अभी करता है पराक्रम भाव के अधिपती का स्वग रही होना और पराक्रम के कारक के साथ बैठना पंचम भाव के अधिपती का छठे भाव के अधिपती के साथ बैठना ये कुंडली को कैसे मस्बूती दे रहे गोर करिए लगन के अध अधिपती का जन्मकुणली में चतुर्थ को देखना तो चतुर्थ भाव बल्वान होगा, उपर से गुरू चतुर्थ के कारक हो करके देखेंगे, और साथी साथ दशम भाव के अधिपती भाव को तो महाभागेशाली योग बनेगा, पंचम भाव के अधिपती सूरिय, द्रिष्ठ होने से व्क्ति के पास सबका बल है, ग्यान का बल है, पराक्रम का बल है, साहस भी है, उर्जावान भी है, धैर्य भी है, उसके पास रणनिती भी है और बुद्धिमानी भी है, तो यह चीज होता है, कभी भी रिण में न रहे, और जब पैसा दे दे तो कोई न पीछे तिन-तिन सुभग्रा नहीं पापग्रा बैठे हैं, जो इसका बल बढ़ाएंगे, हाला कि थोड़ी कमजोरी भी होगी, तो इस वज़ा से सब्तमभाव पे थोड़ा ध्यान देना होगा, हाला कि सब्तमेश धन दायक होंगे, पत्मी धन देने वादी और स्वत्राल धन पसंद करता है, साथी साथ यहां विपरित राजयोग मंगल के कारण और आठमे भाव के अधिपती पे गुरु की दृष्टी प्यक्ती के जीवन में धर्म को और कर्म को जोडने वाली, साथी साथ अस्थम भाव के अधिपती सूर्य जैसे ग्रह के साथ बैठे हैं, इस कार लक्षा ही कई बार छोटे-छोटे कर्मों से भी ब्रक्ती पैसे कमा लेता है, लालची होता है और कई बार जल्दी ही धन कमाना चाहता है, या बहुत जल्दी ही लक्षा तक पहुचना चाहता है, मेश्लगनका है, पराक्रमी है, परम बीर है, टिक्डमी है, बुद्धिमान है और हाजिर जबाब छोटा होगा बहुत उचे कतकान हो पर ऐसा हो कि उसका काम चल जाए उस लंबाई से वो कभी छटेगा नहीं कभी कटेगा नहीं कभी बिटेगा नहीं और कभी भी किसी के द्वारा हारा नहीं जाएगा, या किसी के द्वारा पराजित नहीं होगा, हराया नहीं जाएगा, गुरू और शनी का एक सांथ बैठना सरकारी नौकरी का योग बनेगा, दशंभाव में चंद्रमा खुद की नौकरी का योग बनेगा, खुद नौकरी डेवलपर बन जाए, या नौकरी द प्रासीए नहीं होने देता मतलब घ्रप्ति को पता है कि मेरा अधिकार का है मंगल वाले लोग बड़े ही मजबूत होते हैं मतलब उनके पास बल बड़ा अच्छा है बहतरीन बुद्धिमान ग्यानी होने के साथ साथ उनको बड़ा ही इस भाव का रता है कि जंडा मेरे हाथ मेरे मतलब दुश्मन के बिहारी वार्षा में कहूं तो पिछवाड़े पे लात मार करके बाहर रिकाल देने वाला हां बोल सकता हूं कभी कभी ऐसा इस लगने के लोगों के साथ आप इनके निडरता का कोई परिशा नहीं दे सकते और खास करके ये और भी बात तब पढ़ ज करता नहीं है और बिल्कुल ही मजबूत होता है मतलब ये भूमिका में बचल्शा इसतर दोलता रहें और कभी एक जगह करके ना रहें इनकी एक समस्य यह होगी कि एक जगह बहुत जादा दिन तक तक नहीं पाएंगे और म ऴालों के पास उनका बल हमेशा रहता है और वो थोड़े से ऐसे वाले होते हैं, जैसे कि तुरंत ही उत्तर दे करके, कई बार अपना पला कमजोर कर ले, पर बाद में पर चाहता अब तुरंत ही हो, रिग्रेट फिले, मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिता है, ऐसा वाला, कि ऐसा होता है, उसके बाद आप इसको समझें तो मेश वालों के पास एक बड़ी अच्छी बात होती है, कि वो गरीबी हो, अमीरी हो, हमेशा ही सता से जुड़ करके होते हैं, और वो चाहे कितने ही पद वाले हो, और कितने ही नीचे वाले हो, उनका एक जो दम होता है, वो लेबल में होता है, कि मुझे यहाँ इस स्थो वो जो बात कह देंगे, उससे कभी पलट नहीं सकते हैं, और व्रिशिक वाले स्थिक हिसाब से पलट सकते हैं, मतलब उनके पास दाव खेलने का मौका होता है, परमेश वाले जो बात कह दिये, तो गोली निकल गए, अब वो वापस नहीं आ सकती, जो चीज पकड़ लिया, उसको छोड़ेंगे रहें, और जिसको छोड़ दिया, उसको पकड़ेंगे रहें, वात गलती हो, तो स्विकार न करें, और स्विकार भी कर लें, तो बाद में कोशिस बहुत बार यही करते हैं कि अब दुबारा ऐसा काम नहीं करूंगा, ऐसा होता है, इस चरितर को करने की बात है मेश्वालों की ये समझने की बात है तो ये दशमभाव की बात है एक आदश्मभाव की अधिपती जन्मकुंडली में जो शनी है वो दशमभाव में बैठे है इसे महाभागेशाली योग कहेंगे और दरसल वो चतुर्थ भाव की अधिपती के साथ बैठे हैं वो कर लेना चाहिए, जो इनके पूर्वज करते आए हैं, वो कर लेना चाहिए, और विक्ति को सरकार से जुड़कर की काम करने का प्रभाव विक्षित करना चाहिए, इनकी कुल्ली में इनका साहस, इनकी कुल्ली में इनका पराक्रम, इनकी कुल्ली में इनका बल, इनकी कुल इनकी कुल्ली में इनका हाजर जबाद, इनकी कुल्ली में इनका फुर्तिलापन, इनकी कुल्ली में इनका अदम में साहसी होना, यह सब भरा पड़ा है, पर कमजोरी, पेट, कमजोरी, हड़ी, कमजोरी, नाभी का छेत्र, यह चीज़ें, नौमान्स कुल्ली में सुर्य और मं यहां पर चंद्रमा मंगल और केतु का प्रभाव गुरू और चंद्रमा एक साथ पदा धीकारी पद पे जाना, पद पे युप्त हो करके काम करना, मंगल उच्च के सूरी के साथ शनी स्वग रही, यह इस्थोती बहुत अच्छी होगी, कर्म छेत्र से व्यक्ति धन कमाएग और उसकी वाणी और उसका प्रभाव और उसका जो प्रशार होता है, वो बहुत ही व्याप्त होता है, लोगों में इसका डर भी कायम रखता है, बुद्ध और सुक्रबारा में खरचीला होने का स्वभाव रहु है, व्यक्ति को घर से कई बार दूर रखता है, और व्यक्त उपस्थित होना है, आप समझ गयोंगे, उसे कैमरे के सामने कैसे उपस्थित होना है, उसको पता है, इनकी कुंडली में बुद्ध बड़े अच्छे हैं, इनकी कुंडली में शनी बड़े अच्छे हैं, इनकी कुंडली में चंद्रमा और सूरिय बड़े अच्छे हैं, और अच्छी बनी है, अभी तो यह जातक बहुत छोटा है, इसको संसकार दीजे, कम से कम गीता, कम से कम रामायर, कम से कम हनमान चालीसा, कम से कम सुर्य का अर्ग, कम से कम मंदिर का जाना, कम से कम माता और पिता और बड़ों का आदर, कम से कम गुरुजनों का आदर, कम से कम संसक ह्टार बहुत जादा मामले में मंदिर का जाना और गुर्छनों का प्रभाव विक्षित करना किसी भी किसी तरीके से बत्स बदीन ना करने का प्रभाव रहे कि यह ऐसा कर सकता है ऐसा कभी-कभी होगा क्यूंकि मेश्वाले हैं कभी-कभी बढ़े जाते हैं कुछ ही जिदरी के साथ के कारेडम का समापन करते हैं अब तक के लिए बहुत-बहुत नमस्क्राइब